Hello friends, welcome to Anju Ka Kitchen Ghar. आज हमारे किचन में बहुत ही टेस्टी दाल और पालक से सब्ज़ी बनाऊँगी। ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। इसे आप चावल, रोटी किसी के भी साथ खाइए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे और कुकर गर्म हो गया है। तो इसमें हमने दो चम्मच सरसों तेल डाला है और एक तेज़पत्ता और एक खरा लाल मिर्च डाल रही हूँ। साथ ही एक टीस्पून जीरा डाल रही हूँ। जीरा चटक गया। अब इसमें दो से तीन हमने लौंग को भी कूट के डाला है। ये थोड़े लहसुन है और ये अदरक है और ये हरी मिर्च है। सबको हमने चॉप करके डाल दिया है। अब सबको हम थोड़ा चला लेंगे। अब इसमें हमने मोटे मोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज को डाल देंगे और इसे भी थोड़ा चलाएँगे। थोड़ा सा प्याज का कलर को चेंज होने देंगे। इसे ज़्यादा नहीं भुनना है, बस थोड़ा सा प्याज का कलर चेंज होना है। अब इसमें हम थोड़ा हल्दी डाल देंगे। हमने हाफ़ टी स्पून हल्दी डाला है और ये वन टीस्पून धनिया पाउडर है और टेस्ट के हिसाब से इसमें लाल मिर्च डालूँगी। मिर्च आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। अब सबको हम मिलाकर अच्छी तरह से चला लेंगे। अब दो मिनट तक इसे इसी तरह से चलाएँगे ताकि थोड़ा मसाला भी अच्छी तरह से भुन जाए, मसाले का कच्चापन दूर हो जाएगा। अब इसमें हम कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी हमने थोड़ा सा मोटे मोटे टुकड़ों में ही काट दिया है। अब इसे फिर से चलाना है। देखिए, सारे को अच्छी तरह से हम चलाएँगे। टमाटर भी हमारा अच्छी तरह से सारे मसाले में मिल गया है। तो ये अब मैं चना दाल डाल रही हूँ। इसे हमने अच्छी तरह से धो लिया था। अब फिर से इसे हम चलाएँगे। इसमें चलाने का प्रोसेस बार बार करना है। जब हम कुछ डालेंगे तब चलाना है, नहीं चलाएँगे तो नीचे से ये जल जाएगा और सारा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। आप भी अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिएगा। इस रेसिपी को आप बनाइएगा, बहुत टेस्टी बनेगा। ये थोड़ा हमने गरम मसाला डाला है और फिर से इसे अब चला लेंगे। अब इसे हम चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट इसी तरह से भुनेंगे, जिससे कि टमाटर भी हमारा भुन जाएगा और इसमें जो हमने मसाला डाला है वो भी दाल के साथ सब भुन जाएगा। अब इसमें हम अपना कटा हुआ पालक डालेंगे। पालक को भी हमने पहले ही काट के धो लिया अच्छी तरह से, ताकि इसमें मिट्टी के कोई भी कण न रहे। फिर से इसे हम चलाएंगे। अब पालक को भी हम सारे मसाले और दाल के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे। आपको भी हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करिएगा। अब इसमें हम पानी डालेंगे। पानी हम उतना ही डालेंगे जितने में सारी दालें डूब जाएं।
आप भी ये दाल ज़रूर से बनाइएगा और आपकी दाल कैसी बनी आप प्लीज़ हमें बताइएगा। आपका कमेंट मिलता है तो हमें अच्छा लगता है। और आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो और आप हमारी वीडियो देखना चाहते हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल के साथ करिएगा ताकि हमारी जो भी नई वीडियो आए सब आपके पास सबसे पहले पहुँचे। कुकर को बंद करके हमने इसमें दो सीटी लगा दिया था और अब देखिए दाल हमारी इस तरह से बन के तैयार हुई है। ये बहुत टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट है। कितनी अच्छी हमारी दालें बनी है। आप भी इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।